Hi guys, natural ayurveda में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज मैं आपको टमाटो का फेस पैक बनाना बताऊंगी कि हम अपने घर में ही टमाटर का फेस पैक किस तरह से बना सकते हैं। एंड हमारे अगर आपके फेस पे pimples हो रहे हों, एक्ने हो रहे हों, या फिर आपकी आपके फेस पर बहुत ज़्यादा झुर्रियाँ आ गई हों, तब भी हम टमाटर के फेस पैक से इन्हें चुटकियों में गायब कर सकते हैं। सो गाइस, चलिए अब हम चलते हैं वीडियो की तरफ। लेकिन वीडियो में जाने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। एंड गाइस, वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। एंड अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। एंड गाइस, जैसा मैं हर हर वीडियो में आपको बताती हूँ कि एक और Youtube चैनल है मेरा, चेतना आर्ट क्रिएशन क्लासेस के नाम से, जहाँ पर मैं आर्ट एंड क्राफ्ट वर्क सिखाती हूँ। आई होप आपने अगर पिछले वीडियो देखा होगा तो आपको पता होगा एंड आशा करती हूँ कि आपने वो वहाँ पर भी विज़िट किया होगा। एंड अगर आपने नहीं किया है तो मैंने अपने होम पेज पर चेतना आर्ट क्रिएशन की लिंक दे रखी है, आप वहाँ से जा कर के देख सकते हैं। एंड गाइज, आपको आर्ट एंड क्राफ्ट वर्क पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिए एंड वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिए अगर आपको डिज़ाइन पसंद आए तो। तो चलिए गाइज़, अब हम चलते हैं वीडियो की तरफ और जानते हैं सबसे पहले विंटर में हमें किस तरह से फेस पैक बनाना है टमाटर का। गाइस, टमाटर का फेस पैक बनाने के लिए सबसे पहले आपको फ्रेश टमाटर ले लेना है, उसे अच्छी तरह से आप वॉश कर लीजिए एंड फिर उसे आप मिक्सी ग्राइंडर में ग्राइंड कर लीजिए। फिर उसमें से थोड़ा सा जो आपने पीस करके रखा है उसमें से आप थोड़ा सा ओटोमिल निकाल लीजिए और एक चम्मच उसमें कर्ड मिला दीजिए, दही मिक्स कर लीजिए। इस पेस्ट को आपको अच्छी तरह से मिक्स करना है, अलग-अलग पार्टिकल्स आपके फेस पैक में नहीं दिखने चाहिए। अगर अलग-अलग पार्टिकल्स आपके फेस पैक में दिखेंगे तो कुछ-कुछ जगह पर टमाटर लगेगा, कुछ-कुछ जगहों पर आपका कर्ड लगेगा। इसलिए आपको अच्छी तरह से पहले उसे मिक्स कर लेना है, इसके बाद अपने फेस पर से अप्लाई करना है। एंड गाइस, face pack use करने से पहले आपको सबसे पहले स्टीम ले लेना है, इसके बाद आप अपने फेस पे फेस पैक को अप्लाई कीजिए। एंड फेस पैक जब ड्राई हो जाएगा, सूख जाएगा, इसके बाद आपको अपने अपना फेस ठंडे पानी से वॉश करना है। गर्म पानी से आप अपना फेस वॉश नहीं करेंगे। अभी गाइज आप लोग सोच रहे होंगे ये फेस पैक किस चीज़ का यूज़ है, तो अगर आपको अपने फेस, अगर आपके फेस पर सन टैनिंग हो गई हो, डार्क स्पॉट हो गए हों, या फिर आपकी स्किन बहुत ग्लो नहीं करती हो, या फिर आपकी ड्राई स्किन हो, सो आप अपना फेस पैक इस तरह से बना सकते हैं। एंड बहुत ही इजीली वे में, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में आप अपना फेस पैक बना करके तैयार कर सकते हैं। सो गाइस, इस फेस पैक को आपको हफ्ते में टू टाइम्स अप्लाई करना है। फिर देखिएगा आपके, अगर आपको आपके फेस पे सन टैनिंग हो गई हो या फिर आपके फेस पर बहुत ज़्यादा डार्क स्पॉट हो गए हो तो बहुत जल्दी ये dark spots को कम करेगा और बहुत जल्दी रिमूव भी कर देगा। अभी गाइज़ अगर आपको टमाटर और नींबू का फेस पैक बनाना है तो उसके लिए आपको सबसे पहले टमाटर का, आपको इसमें पीसना नहीं है टमाटर को। अंदर का जो हम कह सकते हैं गूदा होता है, जो जो अंदर का रस होता है, इनके सीड्स होते हैं, बीजे होते हैं, उन्हें हमें ले लेना है एंड फ्रेश नींबू ले लेना है। इन्हें आपको, इन्हें अच्छी तरह से आपको पेस्ट बना लेना है। नींबू का भी आप जूस निकाल लीजिए, रस निकाल लीजिए। इसके बाद आपको दोनों को मिक्स करके अपने फेस पर अप्लाई करना है। स्टीम लेने के बाद ही आप इसे अप्लाई अप्लाई कीजिए तो आपको ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। एंड गाइस ये फेस पैक आपके सन टैनिंग के लिए भी है। एंड गाइस साथ ही आपकी अगर फेस पे फ्लाइंग लाइंस आ गई हों, झुर्रियाँ आ गई हों तो भी आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अभी गाइस अगर आपकी ऑयली स्किन है तो भी आप टमाटर का यूज़ कर सकते हैं अपने फेस पैक बनाने के लिए। तो ऑयली स्किन में आपको मुल्तानी मट्टी लेना है, साथ ही आपको टमाटर की प्यूरी मिलाना है उसमें, मुल्तानी मट्टी में आपको पानी नहीं मिलाना है, उसी में टमाटर में इतना रस होता है कि वो अच्छे से मिक्स हो जाता है। तो आपको उसकी प्यूरी लेना है, फिर इसके बाद अपने फेस पर अच्छी तरह से आपको अप्लाई कर लेना है। अप्लाई करने के बाद आपको 15 मिनट तक इसे एज इट इज़ छोड़ देना है ड्राई होने के लिए। जब वो ड्राई हो जाए तो आप अपना फेस ठंडे पानी से वॉश कर लीजिए। लेकिन आपको भी स्टीम लेना है, ऐसा नहीं है कि ऑयली स्किन है तो हम स्टीम नहीं ले सकते। हर फेस पैक को इस्तेमाल करने से पहले आपको स्टीम लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि हम स्टीम लेते हैं तो हमारे जो स्पॉट्स होते हैं वो ओपन हो जाते हैं, खुल जाते हैं, जिससे कि हमारी स्किन अंदर से डीप क्लीन हो जाती है, अच्छे से स्क्रबिंग हो जाती है। फेस पैक भी अगर हम लगा रहे हैं तो वो भी बहुत अच्छे से हमारे क्लीन कर देती है। साथ ही गाइज़ अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आप, आपके टी जोन एरिया में ब्लैक हेड्स होंगे तो वहाँ भी आप इस फे, फेस पैक का स्क्रब के तौर पर यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले आपको अपने फेस पैक बना लिया, इसके बाद आपको अपने हल्की उंगलियों में डिप करते हुए थोड़ा सा सर्कुलर मोशन में, अगर आप एंटी क्लॉकवाइज अकबर अपने उंगलियों को मूव कर रहे हैं तो आपको एंटी क्लॉकवाइज ही करना है। अगर आप क्लॉकवाइज मूव कर रहे हो तो आपको क्लॉकवाइज ही अपने फेस पर इसे अप्लाई करना है। आप स्क्रब के तौर पर भी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं एंड फेस पैक के तौर पर भी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके बाद आप अपना फेस ठंडे पानी से वॉश कर लीजिए, आपको बहुत जल्दी जल्दी फ़ायदा मिलेगा अपना ऑयल रिड्यूस करने में। एंड अगर आप इसे हफ्ते में टू टाइम्स अप्लाई करोगे तो आपको ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा।
गाइस, फेयरनेस के लिए भी हम टमाटर का यूज़ कर सकते हैं। अब फेयरनेस के लिए आपको कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स इसमें मिलाने हैं, हम वीडियो में आपको आगे की वह बताएंगे। तो सबसे पहले आपको टमाटर ले लेना है, अच्छे से वॉश कर लीजिए। फिर एक बाउल लेना है आपको, उसमें चंदन का पाउडर ऐड करना है। एक चम्मच आप चंदन का पाउडर ऐड कर लीजिए एंड उसी में आप नींबू का रस डाल दीजिए। इसके बाद आपको टमाटर का जूस भी उसी में ऐड करना है। फिर हमें वाटर नहीं मिलाना है। इतने में हम जब नींबू का रस हम डाल रहे हैं और टमाटर का भी जूस हम डाल रहे हैं, तो हमें वाटर ऐड करने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। फिर आप इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद आपको अपने फेस पर अप्लाई करना है। इसके बाद गाइस आपको अपना फेस अच्छे से वॉश कर लेना है। फिर आप अगर हफ्ते में एक या दो बार इसे यूज़ कर रहे हैं तो भी आपको स्टीम लेकर ही करना है। गाइस, इससे आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ग्लो करेगी और आपके स्किन पे सारे sun Tan होंगे वो भी गायब हो जाएंगे, dark spots होंगे वो भी चुटकियों में गायब हो जाएंगे। एंड गाइस, इस फेस पैक को आपने आपको अपने नेक एरिया में भी यूज़ करना है। अच्छे से आप अप्लाई कर लीजिए। इसके बाद अपना फेस आप ठंडे पानी से वॉश कर लीजिए। गाइस, हम टमाटर का यूज़ sun टैनिंग हटाने के लिए एंड हम स्पॉट्स को खोलने के लिए भी कर सकते हैं। सबसे पहले आपको अपने टमाटर ले लेना है, उसे अच्छे से आप कुचल लीजिए किसी भी आ, फिर गाइस आप उनके पीसेस काट काट के अपने फेस पर अप्लाई कर लीजिए एंड 15 मिनट तक आप अपने फेस को इसी तरह से रखे रहने दीजिए। फिर आप अपने फेस को ठंडे पानी से वॉश कर लीजिए। अगर आप नहाने के लिए जा रहे हैं उससे पहले भी आप ये कर सकती हैं, आपको ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा अपने स्किन के स्पॉट्स खोलने में, साथ ही अपनी स्किन को ग्लो करने में। गाइस, टमाटर का यूज़ हम डल स्किन को ग्लो स्किन करने के लिए भी कर सकते हैं। सबसे पहले आपको इसके लिए क्या करना है, एक चम्मच दूध ले लेना है, टमाटर का जूस ले लेना है एंड आप इसमें एलोवेरा भी ऐड कर सकते हैं। अगर गाइस आपके पास एलोवेरा है तो आप उसे ऐड कर लीजिए, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। आप टमाटर का जूस एंड एक चम्मच दूध के साथ भी अपना फेस पैक बना सकते हैं। इससे आपकी स्किन बहुत ग्लो करेगी एंड आपके जो मुहासे हैं, एक्ने हैं, वो गायब हो जाएंगे। फिर आप इसे 10 मिनट तक अपने फेस पर अप्लाई कीजिए। फिर जब वो ड्राई हो जाए, सूख जाए अच्छी तरह से, फिर आप अपना ठंडे पानी से इसे अपना वॉश कर लीजिए। सो गाइज़, यही थे मेरी आज की वीडियो। I hope आपको बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी टमाटर को हमें किस तरह से यूज़ करना है अपने फेस पैक पे, फेस पैक को बनाने के लिए। गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा एंड अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिए ताकि मैं जब भी न्यू वीडियो डालूंगी तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। एंड गाइस वीडियो को शेयर करना ना भूलें, क्योंकि अगर आपके दोस्तों को भी एक्ने हो रहे हों या फिर आपकी दोस्तों की glowing स्किन ना हो तो आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छी ये टिप आज होने वाली है। अगर आप इस फेस पैक्स को वन मंथ अप्लाई कर लोगे, आपको कंटिन्यू अप्लाई करना है हफ्ते में दो बार। अगर आप इसी तरह से अप्लाई कर लेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। आपके जो एक्ने हैं, आपकी फ्लाइंग लाइंस हैं, वह चुटकियों में गायब होना शुरू हो जाएगी। एंड गाइस हम कोई भी प्राकृतिक चीज़ें यूज़ कर रहे हैं तो आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना होता है, क्योंकि आयुर्वेदिक प्रोडक्ट्स में आपको एकदम से कोई भी रिज़ल्ट नहीं मिलता है। हम कम से कम उसे महीना दो महीना यूज़ करेंगे, इसके बाद ही आपको अपने फेस पर, अपने बॉडी पर उनका रिज़ल्ट मिलता है। गाइस अब तक के लिए इतना ही। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। So guys good bye and take care.